विलाई जन कल्यान समीती डड सेना सिनहा कलार समाजवारा भावे शोभायात्रा निकाली गई एवं सतना रैन पूजा के साथ रैली निकाली गई गौर्दलबागी 36 डड सेना कलार समाजवारा भावे शोभायात्रा मा कल्यानी शितला मंदिर मरोदा से निकाली गई जिसमें समाज के अत्यधिक मात्रा में शोभायात्रा में भाग लेने वाले लोग शामिल हुए जगा चगा समाज के प्रती निष्ठा एवं समाज के कर्तवे के बारे में शोभायात्रा के माध्यम से बताया गया साती जागरुग भी किया गया जन कल्यांट समीती भिलाई डट सेना सिनहा समाज ने बताया कि इस समाज में कई सारे शेत्र में उत्कृष्ट कारियों से समाज का मान भड़ा है समाज आज गौरों महसुस कर रहा है इस शुभायात्रा का इक्रम में जिसे प्रमुक रूप से डट सिना कलार समाज रिखी राम सिनह एवं नगरपाली करनी का मरिसाली से अशोक सिनह इस यात्रा में सामिल होए हमारा जो समाज है एक उच्च सोच रखने वाला समाज है संगटित समाज है किन्तु अपरहार कारणों से समाज में कुछ संकट आने लगा समाज के बुजुर्गों ने चिंतन के अमनन किया कि हमारे समाज में नेक प्रकार के बाधाएं आ रही है समाजी कुरुसे और राजनिती कुरुसे किसी प्रकार से तो उन सब को द्रिष्टी को रखते हुए समाज के कल्यान के लिए सर्व जन की कल्यान के लिए भागवान स प्रतिवर्स किया जाता है और हमारे बुजुर्गों ने यह जो प्रारम्भ किया था जिसे आने वाले पिड़ी भी उसका नुसरन करते जा रहे हैं और इस सत्यारान कथा यह जी सत्यारान पुजह के आयोजन से निश्च veggie हमारे समाज का कल्यानध में बहुट सारे संप्राइब अ किसी फिस प्रकार की घटना नहीं हुआ और घटना होते होते भी बचा है यह प्रमानिक भगवान सत्यनानिक कथा पुजा के बाद हमको पता चला इलाब मिला है यह निश्चित है एक प्रकार से हमारे समाज का सक्ति प्रदर्शन था हमारा समाज निरंतर आठ सो सालों तक राज्य करता रहा कल्चूरी वंस किन्टु पर और पीछे था तो समाज के फिर से संगठित करने ने और एक जूट करने के क्लिए उस्त्राइली का आयोजन हर वर्ष किया जा रहा है विगत पाँ साथ सालों से लोग आये वे इस में हमारे महाराष्टे से आये थे और टाटा से आये थे लोग और अज जो उत्तर कम 1000 की संख्या थी लोगों की बाहर से आया हूथे और यहां मिला करके स्थानी लोगों करकर ठेके और लगभग कार की रैली तो लगभग के किलोमेटर कार की रैली थी देखते ही बन रहा था यह हमारा सकती प्रदर्शन था बहरार यात्रा में समाज की लोगों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया ग्रैंडी सेन न्यूज के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट